Hello students, welcome to my YouTube channel Mind Maps by Aakash. Previous year question की सीरीज़ चल रही है, जैसे आप, आपको पता है। आ, कल रात को ही मैंने साढ़े छः बजे शाम को जनरल अवेयरनेस के लिए वीडियो डाली थी, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करते हुए कि कैसे टॉपिक्स आने चाहिए, कैसे हमें अप्रोच करना है एग्जाम को। क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का फ़ायदा ये होता है कि जो प्रीवियस ईयर होता है ना, वो हमको एक बहुत बड़ा एज देता है बाकी सबसे। क्या एज होता है वो? वो एज ये होता है कि हम लोगों को अप्रोच पता चलती है कि जो भी टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं, जो भी सब्जेक्ट हम पढ़ने वाले हैं, उसकी अप्रोच क्या होने वाली है, हमें कैसा आने वाला है। दूसरा, एक सब्जेक्ट के अंदर कौन से टॉपिक्स हैं जिसको वो एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा टच करता है और बहुत ज़्यादा उस एग्ज़ाम में वो टॉपिक पूछा जाता है, ये बहुत पता चल जाता है हमें। थर्ड, हमें ये पता चल जाता है कि क्रिस्प कंटेंट, कि कौन सा कंटेंट हमें चाहिए और कौन सा कंटेंट हम छोड़ सकते हैं उस एग्ज़ाम के लिए। क्योंकि हर एग्ज़ाम की, जैसे मैंने हमेशा बताया हुआ है, एक लैंग्वेज होती है। हमें उस लैंग्वेज को समझने के लिए हमेशा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की ज़रूरत पड़ती है। तो आज जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज जो मैं लेकर आया हूँ, ठीक है, वो बेसिकली है आपकी फॉर इंग्लिश, क्योंकि इंग्लिश भी ट्वेंटी मार्क्स की है, वही uh, सब जितना ही इसका शेयर है। और इंग्लिश में टॉपिक्स, अब ये पूरी इंग्लिश तो नहीं है इसके अंदर ऑफ कोर्स, कुछ टॉपिक्स हैं जिनको सबसे ज़्यादा पूछा जाता है और वही टॉपिक्स एग्जाम में आते हैं। जैसे हमने कल करंट अफेयर्स या जनरल अवेयरनेस के लिए किया हमने कल शाम को, तो आज शाम को वही करेंगे हम इंग्लिश के लिए, ठीक है। तो पहले देख लेते हैं कि क्वेश्चंस आते कैसे हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने चाहिए और कौन से टॉपिक्स को नहीं पढ़ना है, कोई ज़रूरत नहीं है एग्जाम में, क्योंकि एग्जाम में ये पूछा जाता है। आज ही सुबह मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के हिसाब से और प्रीवियस ईयर कट ऑफ के हिसाब से एनालाइज करके आपको ये भी बताया कि एक्सपेक्टेड स्कोर क्या होने वाला है इस साल 2024 में जो एग्जाम देंगे। तो आप वो वीडियो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा, आपको समझ आ जाएगा कि आप कितने मार्क्स के लिए फाइट करने वाले हैं इस एग्जाम में, ठीक है। तो वो भी जानना बहुत ज़रूरी है कि आपके सामने वाले एनिमीज़ के कितने स्कोर करने हैं और उनका स्ट्रेंथ क्या होगी, उसके हिसाब से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो शुरू करते हैं इंग्लिश की कि पूछा क्या जाता है एग्जाम में, what do they ask in the exam, और हमें करना क्या है एग्जाम में। तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज इसी वजह से है, ठीक है, और इसलिए मैं बच्चों के लिए डाल रहा हूँ क्योंकि शुरुआत हम इससे करते हैं, हमें पता लगना बहुत ज़रूरी है कि हम लोगों को पढ़ना क्या है, ठीक है। तो इसलिए मैं ये सीरीज लेके आता हूँ आप सभी के लिए कि आपको समझ आ सके, ठीक है। अब पहले एक बार मैं आ, देख लेता हूँ, रेड कलर, ब्लू फाइन, ओके, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है, अब ये एरर का है, ठीक है, ये एरर फाइंड करने के लिए क्वेश्चन क्या है, in what turned out to be thrilling finish the home team finally came out on top and won the game. अब ये इसलिए यहाँ पे इसलिए क्योंकि डिटरमाइनर यहाँ पे अब, अ, हमें दिया नहीं हुआ है, तो in what turned out to be a thrilling finish, ठीक है, वो मिसिंग है यहाँ से। The home team finally came out on top and won the game, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जो एसएससी में ही पूछे जाते हैं, नॉर्मली पूछे जाते हैं। तो एरर हमें दिख गया है कि एरर डिटेक्ट करने के क्वेश्चन हमें दिख गए हैं कि ये तो है, ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं, करेक्ट स्पेलिंग के लिए है, ठीक है। तो वोकैबुलरी, इसमें वोकैबुलरी में हम क्या पढ़ेंगे, ठीक है। वोकैबुलरी जब मैं आपको नोट्स दूँगा सारे तो उसमें क्या होंगे, स्पेलिंग्स हमें देखनी है, ठीक है, एंटोनिम, ठीक है, सिनोनिम, ठीक है, सिनोनिम देखने हैं हमें। साथ में हम देखेंगे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, और कुछ फ्रेजेस वगैरह जो हैं वो सब हम देखेंगे इसमें। अ, वोकैबुलरी में कुछ फ्रेजल वर्ब्स भी होते हैं, जैसे स्टेप ऑन, स्टेप ऑफ, ये सब चीज़ें तो वो भी हैं। वो वोकैबुलरी के अंदर जो नोट्स दूँगा मैं आपको उसमें सारे एग्जाम्स के एनडीए, सीडीएस, जो भी नए एग्जाम्स आए हैं उसके हिसाब से जो उसमें पूछा गया है मैं आपको वो नोट्स में कंपाइल करके दे दूँगा, ताकि आपको बिल्कुल लेटेस्ट ईयर्स में जो कल्चर चल रहा है जिन, अ, वोकैबुलरी का वो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली वोकैबुलरी में ये होता है, तो वोकैबुलरी बहुत इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम के लिए। Let me be very honest, इस एग्जाम में आपको वोकैबुलरी सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगी, ठीक है। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्या है। ये फिर से एरर का क्वेश्चन आ गया, ठीक है, एरर डिटेक्शन का है। क्या है इसमें, in their opinion in the matters, in their यहीं आ गया, ठीक है, it should be T H E I R, ठीक है, देयर और देयर, इस T H E R E का मतलब होता है वहाँ, ठीक है, और देयर मतलब ये किसी सब्जेक्ट को बता रहा होता है, किसी ऑब्जेक्ट को बता रहा होता है कि वो लोग हैं, वो, वो हैं, ठीक है, और देयर मतलब होता है वहाँ, और हेयर मतलब आपको पता है यहाँ, ठीक है। तो वो T H E I R और T H E R E, इसमें हमेशा फर्क समझिएगा, ठीक है। अब ये क्या है, आ, अच्छा ये, ये वो है, अ, सब्स्टिट्यूशन नीडेड है कि नहीं, सब्स्टिट्यूशन के लिए है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आ रहे हैं, ये एरर डिटेक्शन के तरीके से ही होता है हमारे एग्जाम में, ठीक है। I would wait for you at the metro station had I known that you would surely come, ठीक है, फ्यूचर टेंस में चल रहा है, तो यहाँ पे क्या इशू आएगा कि ये वेट जो है ये वेटेड हो जाएगा, ठीक है, और उसके बाद जब इसको यूज करते हैं तो I would have waited, ठीक है, तो I would have waited for you at the metro station had I known that you would surely come.
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। द म्यूजियम इज शोकेसिंग, अब यहाँ पे, अ, वही है एरर डिटेक्शन वाली चीज़ें हैं या फिर, अ, ये, अ, फिल इन द ब्लैंक्स वाले के वर्ड यूज़ करने हैं, सही वर्ड कौन सा होगा, मतलब सही मीनिंग, अ, अप्रोप्रिएट वर्ड कौन सा होगा, ठीक है, यही वोकेबलरी जैसा ही है ये भी, ठीक है। The museum is showcasing an erective exhibit, ठीक है, ये नहीं हो सकता। और रेट्रोस्पेक्टिव, हाँ मतलब रेट्रोस्पेक्टिव मतलब वो पुराने ज़माने का कंटेम्प्रेरी, वो उस टाइम का ना, समझ रहे हैं, जैसे रेट्रो सॉन्ग सुनते हैं आप, रेट्रो म्यूजिक सुनते हैं जो, अ, किशोर कुमार साहब, लता, अ, मैम का होता था, तो वो, वो रेट्रो, ठीक है, तो वो उसको बोलते हैं retrospective exhibit of writers early works, ठीक है, ये मैच कर रहा है, ठीक है। अ पर्सपेक्टिव एग्जिबिट, इसका कोई मतलब है नहीं, एन एक्स्ट्रोस्पेक्टिव का कोई मतलब नहीं है। Retrospective is the correct word that should be used here. The museum is showcasing a retrospective exhibit of the writer's early works, ठीक है। नेक्स्ट पर चलते हैं भाई, एंटोनिम आ गया आपका। एमिलियोरेट का मतलब क्या होता है? बेटर करना सिचुएशन को, ठीक है, तो इसका एंटोनिम क्या हो गया? वर्सन। <coughs> स्टार्टल करना मतलब शॉक करना होता है। रिलीव आपको पता है, रिट्रीव भी पता है आपको, वापस लेना, ठीक है, रिट्रीव करना, किसी डॉक्यूमेंट को रिट्रीव करना किसी के पास से, उसको बोलते हैं वापस लेना, जब्त करना एक तरीके से, ऐसे भी सोच सकते हैं आप। स्टार्टल मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो हम वर्ड्स के मीनिंग भी करते हुए चलेंगे साथ में। अब आता है यहाँ पे, अ, गिवन इडियम, ठीक है, इडियम और फ्रेजेस जैसे मैंने आपको बताया वो बहुत इंपॉर्टेंट है। माइट एंड मेन, ये एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, ठीक है, वहीं से कहीं से उठाया हुआ है इस एग्जाम को, अ, इस, अ, इडियम को। इसका मतलब होता है माइट एंड मेन के मतलब अपना पूरा पूरा जोर लगा के, विद ऑल एंथुजियाज्म, एकदम अपने इंटरेस्ट से, दिल से एकदम करी हुई चीज़, तो उसको बोलते हैं माइट एंड मेन, ठीक है। तो यहाँ पे इडियम्स दिखाएँ हमें। अभी एक पेपर देख रहे हैं हम, जब दूसरा भी देखेंगे ना तब हमें रियलाइज होगा कि हाँ यार ये तो पूछे जा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है अ नोटिस और announcement in a public medium promoting a product. Promotion आपको पता है, आप कहीं पे भी जाते हैं बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगे होते हैं, बड़े-बड़े बोर्ड लगे होते हैं, तो वो क्या होते हैं? एडजस्टमेंट तो होगा नहीं, advertisement is the correct answer. तो कुछ कॉमन सेंस के क्वेश्चंस भी हैं और कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी हैं जो आपने पढ़े होंगे तो आपको याद होने चाहिए, ठीक है। A powerful whirlpool in the sea और अ रिवर, ये आपको पता है मेल स्टॉर्म होता है। ये एग्जाम के, अ, पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ कि जब न्यूज़पेपर्स भी आप पढ़ेंगे तो द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस जो हैं वो इसको ये, अ, जब, अ, साइक्लोनिक, अ, अ, वो होता है, एक्टिविटीज़ होती हैं, तो उस टाइम पे मेल स्टॉर्म बहुत यूज़ करते हैं, ठीक है। तो सीधी सी बात है कि क्योंकि न्यूज़पेपर्स पढ़ते हैं और न्यूज़पेपर से हमें बहुत मीनिंग्स देखने को, वर्ड्स देखने को मिलते हैं, तो हम उसके मीनिंग्स साथ में देखते देखते चलना चाहिए, हमें उसको छोड़ना नहीं चाहिए। अब आप समझ रहे हैं, अगर आपने न्यूज़पेपर में डेफिनेटली एक न्यूज़ पढ़ी होगी, उसमें मेल स्टॉर्म लिखा होगा और आपने उसका मीनिंग देखना भूल गए आप और उसकी वजह से आपका मिस हो गया होगा question, otherwise it was not difficult, ठीक है।
Tree loses its leaves in autumn and grows new ones in spring. अब आपको पता है कि जहाँ पे ट्री लीव को शेड करता है और फिर फिर से उगती है उसको डेसिडुअस बोलते हैं, और जिसमें पूरे साल रहती है जिन ट्रीज के ऊपर लीव्स उनको बोलते हैं एवरग्रीन। तो इसलिए deciduous is the correct option, ठीक है। रेसिडुअस का मतलब नहीं है यहाँ पे एसिडुअस डिविडस, ये इसका कोई मतलब है नहीं। एसिडुअस का मतलब जो बहुत हार्ड वर्किंग होता है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट पे आते हैं। This newly arisen evidence could have proved to be the final nail in the coffin for the accused. नहीं, could prove to be, ठीक है। तो ये एरर करेक्शन का है, एरर डिटेक्शन का है, ठीक है। एरर डिटेक्शन कितने क्वेश्चंस आ गए हैं अभी तक? दो क्वेश्चंस आ गए हैं एरर डिटेक्शन में, अभी तक एक ही शिफ्ट चल रही है, दस क्वेश्चंस हो चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट आ गया, everyone carefully and methodically were trying to solve the, everyone carefully and methodically, were नहीं आएगा फर्स्ट ऑफ ऑल, तो वॉज आएगा, ठीक है। एवरीवन के साथ वॉज लगता है, प्लूरल फॉर्म नहीं लगती है, सिंगुलर फॉर्म लगती है, ठीक है। तो एवरीवन कुछ वर्ड्स होते हैं जिनके साथ कभी भी लगता नहीं है, आ, मतलब प्लूरल वर नहीं लगता, आर नहीं लगता, उसमें इज या वॉज लगता है, ठीक है। अब देख लेते हैं इसमें ऑप्शंस क्या क्या हैं। Everyone had carefully and methodically trying to, कोई मतलब नहीं है इसका, ठीक है, वो भी नहीं है इसके अंदर, ठीक है। Everyone were was carefully and methodically trying to, ठीक है, वॉज आ रहा है, अच्छी है। Everyone were carefully and method, were नहीं आएगा, ठीक है, तो वॉज वाला का ऑप्शन ठीक है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। अब पी क्यू आर एस आ गया। पी क्यू आर एस आपको एग्जाम में बहुत सारे देखने को मिलेंगे, ठीक है। <coughs> पी क्यू आर एस पे भी ध्यान देना है। पी क्यू आर एस में ना कुछ चीज़ें होती हैं, जैसे आ, मैं आपको ना एक ट्रिक बताता हूँ पी क्यू आर एस की, ठीक है। ट्रिक समझिए इसको या एक्सपीरियंस समझिए, मैंने बहुत सारे पी क्यू आर एस के क्वेश्चन सॉल्व किए हैं एंड एस एस सी में जो क्वेश्चन आते हैं, I don't know why people find them difficult, but it is very easy when I try to solve them with the tricks. First of all हमें ये ढूंढना है कि कौन से ऑप्शंस तो हो ही नहीं सकते, <clears throat> ठीक है। पहले वो ढूंढना है हमें कि कौन से क्वेश्चंस नहीं हो सकते, जैसे कि, ठीक है, ये ढूंढना है हमें कि कौन सा आंसर हो ही नहीं सकता। जैसे for it was but a pool of hopes and nothing more, first option है his words did not, for it was but a pool his words did not, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। It was but a pool, action and efforts are नहीं हो सकता, आर कहीं ऑप्शन में स्टार्टिंग में दिख रहा है, आर दिख रहा है, तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, इसको रूल आउट कीजिए। Next, for it was but a pool coincide with his, pool coincide with his, ये स्टेटमेंट भी नहीं बन रहा, तो एस कहाँ कहाँ पे है, एस इसमें है, तो ये स्टेटमेंट भी नहीं है। बची कौन सी, दो। अब जब दो स्टेटमेंट्स आ जाएं तो पहले ये देख लीजिएगा कि सेकंड स्टेप हमारा होना चाहिए पेयर बनाने की कोशिश करो, कौन से दो वर्ड्स के पेयर बन रहे हैं, ठीक है। समझाता हूँ कैसे।
ठीक है, अगर आप यहाँ देखेंगे of hopes and nothing more, his words did not coincide, ये दोनों सेंटेंस मैच कर रहे हैं। कैसे? His words did not action and efforts कोई मतलब नहीं बनता, his words did not coincide with his, ठीक है, तो क्यू एंड एस का पेयर बन रहा है, क्यू एंड एस का पेयर देख लेते हैं। क्यू के बाद एस आना चाहिए, क्यू के बाद एस आ रहा है, सही है, एस के बाद क्यू आ रहा है, गलत है। ठीक है, एक बार फिर हम अब ये जो ऑप्शन मिल गया है हमें, इसको एक बार पढ़ के देख लेते हैं। For it was but a pool of hopes and nothing more, his words did not coincide with his action and efforts, बिल्कुल ठीक है। तो दिस इज हाउ, ठीक है, रीचेक कर लेना उसके बाद, ठीक है, एक हमेशा एक आंसर लास्ट में आ जाएगा। पी क्यू आर एस में पहले ये देखिए कौन सा आंसर नहीं हो सकता है, उसके बाद चेक कीजिए कि पेयर कौन से बन रहे हैं, और फिर जब वो लास्ट में एक ऑप्शन निकल आए उसको रीचेक कर लीजिएगा एक बार। ठीक है, सीधा उठ के अगर सेंटेंसेस को पढ़ने लगोगे तो पागल हो जाओगे, कोई सेंस बनेगा नहीं। ठीक है, तो छोटी-छोटी चीज़ों को नोटिस करो क्योंकि पी क्यू आर एस बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, go down like a lead balloon, ये आपको अगर आप ऑप्शंस भी पढ़ते हैं, टू बी रेडी कोई नहीं लगता, to gamble everything you have कोई ज़रूरत नहीं है इसको मार्क करने की क्योंकि इसका कोई पॉइंट ही नहीं है, to get away from, to escape नहीं है ऐसा, to be received badly by an audience, go down like a lead balloon सबसे अप्रोप्रिएट साउंड ये कर रहा है इसके साथ में। ठीक है, तो अगर आप इसको आपको याद भी नहीं होता ना नॉर्मली तो आप कर लेते, क्योंकि go down like a lead balloon है कि इसका मतलब इज्जत कुछ कम हुई है, कुछ कम हुआ है। ठीक है, तो इसमें, अ, इसलिए ये to be received badly by an audience is, uh, seeming to be a correct option. ठीक है, नेक्स्ट आता है अग्रेसिव का सिनोनिम पूछा है। ठीक है, अग्रेसिव आपको पता है हॉस्टाइल होता है, अग्रेसिव मतलब, अ, आक्रामक I guess. ठीक है, जो मतलब गुस्से में होता है, अग्रेसिव मतलब, अ, समझ रहे हो, बहुत चार्ज रहता है। ठीक है, तो वो होता है अग्रेसिव और उसका सिनोनिम होता है हॉस्टाइल। ठीक है, नेक्स्ट आता है the man was charged with, appropriate word use करना है। ठीक है, फिर से क्वेश्चन आ गया, दो क्वेश्चन ये वाले भी हो गए। ठीक है, फिल इन द ब्लैंक्स वाले, वोकैबुलरी तो आप देख ही रहे हैं कितनी सारी है, फिल इन द ब्लैंक्स वाले हो गए। ठीक है, the man was charged with after murdering, जब किंग के साथ आता है तो रेजिसाइड लगता है आपका। ठीक है, जिसमें होमिसाइड और जेनोसाइड आपको पता है। ठीक है, वो, अ, बहुत लोगों को एक साथ, अ, किल करना, और मेट्रीसाइड होता है जब आपको वो, वो मदर की आप किलिंग करते हैं तो उसको मेट्रीसाइड बोलते हैं। नेक्स्ट फिर से पी क्यू आर एस आ गया। ठीक है, पी क्यू आर एस आपका क्वेश्चन, दो क्वेश्चन हो गए हैं पी क्यू आर एस के। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, don't count your chickens before they hatch. ये आपने इतना फेमस इडियम है कि आपको पता ही है इसके बारे में कि, अ, मतलब कोई चीज़ को काउंट मत कीजिए जब तक, अ, वो हो ना गया हो। कोई अच्छी चीज़ जो हुई आपकी उसको कभी अपनी उसमें, अ, कैलकुलेट नहीं कीजिए अच्छे काम में जब तक वो पूरा कंप्लीट हो ना गया हो, क्योंकि उसके बाद फिर आपको इशू हो सकता है। अगर वो नहीं हुआ तो you, you can be, very embarrassed afterwards. तो इसलिए ये बोलते हैं कि don't count your chickens before they hatch. ठीक है, तो एक और इडियम आ गया आपका। Next question, I knew that Aparna was speaking the truth and decided to stand besides her. Besides her नहीं होगा, बिसाइड हर होगा। ठीक है, during the trial. Past form में है तो इसलिए बिसाइड्स नहीं होगा, बिसाइड होगा। तो I knew that Aparna was speaking the truth and decided to stand beside her during the trial. ठीक है, नेक्स्ट आ गया जो लास्ट क्वेश्चन है, एक और पी क्यू आर एस आ गया। ठीक है, तो, तो इन चीज़ों से ना हम लोग एक निष्कर्ष पे पहुँच सकते हैं। ठीक है, अब इस पी क्यू आर एस को भी देख लेते हैं, अगर लास्ट क्वेश्चन है तो देख लेते हैं एक बार। The government reforms imposed by, first point है series of major political, social, legal and, ये इसके साथ पेयरअप नहीं हो रहा है तो पी से तो स्टार्ट नहीं होगा सेंटेंस। पी के कौन से कौन सा है, ये है, इसको हटा दो। The government reforms imposed by the great reforms by historians, ठीक है, the government reforms imposed by the great reforms, इसके साथ भी कोई तुक नहीं बन रहा, क्यू से स्टार्ट नहीं हो सकता तो क्यू ऑप्शन में है ही नहीं, चलो ठीक है। The government reforms imposed by governmental reforms in the, ये, आर भी, आर से भी स्टार्ट नहीं हो सकता, आर का भी कोई सेंस बन नहीं रहा तो ये काट देते हैं। ठीक है, दो बच गए हमारे पास जो एस से शुरू हो रहे हैं, एस से मतलब शुरू होने वाला होगा ये पी क्यू आर एस। ठीक है, the government reforms imposed by Tsar Alexander two of Russia often called governmental reforms, नहीं, ठीक है, एस के बाद आर नहीं आ सकता, एस के बाद आर इसमें आ रहा है तो ये सेंटेंस गलत हो गया। कौन सा बचा, एस क्यू पी आर, देख लेते हैं। The governmental reforms imposed by Tsar Alexander two of Russia often called the great reforms by historians were a series of major social, political, legal and governmental reforms, ठीक है, in the Russian Empire carried out in 1860s। ठीक है, तो ऐसे पी क्यू आर एस को सॉल्व करना है एक एक करके। नाउ <clears throat> टॉपिक्स जो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे पास, सबसे पहले एरर डिटेक्शन। जितने भी एरर डिटेक्शन के क्वेश्चंस हैं आप जितने सॉल्व करेंगे उतना बेटर होगा आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, दूसरा वोकैब बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वोकैबुलरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तीसरा पी क्यू आर एस पे ध्यान दीजिए। ये तीन टॉपिक्स हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट वंस। ठीक है, इसके लिए करना क्या है, solve as much M C Qs as possible. ठीक है, अभी ये सिर्फ एक ही सेट था, ठीक है, अभी हम नेक्स्ट सेट भी पढ़ेंगे।
ठीक है, हम नेक्स्ट सेट भी पढ़ेंगे, अभी एक ही सेट हुआ है, उसके बाद देखते हैं और हमें क्या कंक्लूड करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट आ जाते हैं, वोकेबलरी आ गया फिर से, ठीक है। चूज द करेक्ट वर्ड, ठीक है। करेक्ट वर्ड क्या है? एग्जैसरबेट की स्पेलिंग ये रही है। उसका मतलब ये होता है कि किसी भी सिचुएशन को बहुत ख़राब कर देना, एक सिचुएशन को बहुत ख़राब करने की एक्टिविटी को बोलते हैं एग्जैसरबेट, ठीक है। इसको ऐसे प्रोनाउंस करना भी सीख लेंगे ना जब आप चीज़ों को, ठीक है, तो मेरे ख्याल से उसके बाद आपको याद रखना कि इसको, इसकी स्पेलिंग ये होगी, इसका ये होगा, वो बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए प्रोनाउंसिएशन भी ज़रूरी है साथ साथ में करना, ताकि आपको पता चल सके। जब आप एग्जाम हॉल में बैठेंगे ना, आपको फील होगा कि यार इसको प्रोनाउंस तो ऐसे करते हैं तो स्पेलिंग तो ये नहीं होनी चाहिए, तो उस चीज़ में बहुत हेल्प मिलेगी आपको, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा कि इसको ध्यान से आप समझें और प्रोनाउंस करना भी सीखें वर्ड्स को। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। The sentence below has been divided into three parts. Error detection है, क्या है? I like to tune into the live sessions of popular chess streams every once in a while, ठीक है। तो ये एरर डिटेक्शन के लिए हो गया, like to tune into live sessions of popular chess streams every once in a while. Error detection है, मैंने आपको बोला है जितने आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उतना ही आपको फायदा होगा। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। If I was in his shoes, पहली बात तो इफ आई आता है साथ में तो वॉज नहीं लगाते, यहाँ प्लूरल फॉर्म आती है वर, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं। If I were in his shoes I would not have hesitated to take up the offer. Next sentence बिल्कुल ठीक है, आगे वाला आगे में देख लेते हैं। If I were, if I was, इसकी जगह वर आएगा। If I were in his shoes I would not have hesitated to take the offer. अगर मैं उसकी जगह होता तो मैं कभी भी हट, हिचकिचाता ना वो ऑफर लेने में, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। पेरिश का मतलब जैसे आपको पता है, पेरिश का मतलब ख़त्म कर देना, डिस्ट्रॉय, डाई, ठीक है। एक चीज़ पेरिश हो गई है मतलब वो ख़त्म हो गई है। जैसे बोलते हैं ना कि फूड, मतलब जो फ्रूट्स होते हैं वो पेरिशेबल आइटम्स होते हैं, इसका मतलब वो सड़ सकते हैं, वो मर सकते हैं, इसलिए बोलते हैं उसको, ठीक है। पेरिश के बाद इसमें ऑप्शंस क्या दिए हुए हैं? डिस्पेयर, डाई, टॉयल और वैक्यूम। तो die is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं। The number of people on the planet still poses to be a significant, still pose, the number of people on the planet, plural हो गया ना, still pose, the number of people on the planet still pose to be, poses to be a significant challenge for the countries struggling to provide a basic standard of living for everyone. तो still poses to be, be आएगा यहाँ पे, to be, ठीक है। Next, identify the segment in the sentence while which contains a grammatical error, ठीक है। Prior to his assignment he worked as an officer in the account department. Prior to his assignment he used to work as an officer होना चाहिए था या he worked as an officer, क्योंकि पास्ट में जाएगा वो, तो he worked as an officer. Next, uh, ये पी क्यू आर एस है, जैसे मैंने आपको बताया था हर सेट में आएगा पी क्यू आर एस, बहुत इंपॉर्टेंट है और पूछे भी जाते हैं दो से तीन क्वेश्चंस पी क्यू आर एस के, ठीक है। नेक्स्ट, While it is undeniable that I have enjoyed living as, ठीक है, फिल इन द ब्लैंक्स है, in the States, I would like to return home now. ठीक है, पहली बात तो ये वो होगा पहली बात शख्स जो, अ, बाहर रहता होगा, एनआरआई होगा या ऐसा कुछ होगा। तो अभी देखते हैं कि ऑप्शन क्या है। अब पेट्रिएट कोई ज़रूरत नहीं है, डिपैट्रिएट का मतलब नहीं है, तो एक्सपैट्रिएट जो हमें ऑप्शन दिया हुआ है, एक्सपैट्रिएट का मतलब होता है कि वो आदमी जो अपनी जो, जो मातृभूमि है जहाँ पे वो पैदा हुआ था रहता है, इसको नेटिव कंट्री बोलते हैं, जो उससे बाहर रहता है उसको बोलते हैं एक्सपैट्रिएट। ठीक है, तो इसलिए expatriate, uh, option is the correct option. ये पहली बात तो अगर आपने ये, अ, ऑप्शंस पढ़े होंगे ना, जैसे ये, अ, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन में बहुत आते हैं, ठीक है, person who lives outside its native country, तो उसके आगे फिर एक्सपैट्रिएट लिखा है, तो, तो, तो इसलिए मैंने बोला था कि वोकैबुलरी में one word substitution is also very important. ठीक है, next, if you want to grow you must apply in whatever you do. ठीक है, इन नहीं आएगा, अप्लाई इन नहीं आता, तो भाई फ्रेजल वर्ब्स हैं ये। ठीक है, तो फ्रेजल वर्ब्स भी जब आप पढ़ेंगे तो उसमें आप ये चीज़ें सीखेंगे। You must, you if you want to grow you must apply yourself to whatever you do. ठीक है, अब देखो इंग्लिश क्या होती है ना, इंग्लिश बहुत बार it is not always about rules, हमेशा रूल्स के बारे में नहीं होती है। कभी-कभी इंग्लिश ऐसी चीज़ें होती है जो कुछ ऐसे क्वेश्चंस आएँगे जो आप नॉर्मल लाइफ में बहुत सुनते हैं। ठीक है, आप कहीं पे अगर इंस्टाग्राम पे हैं या फिर यूट्यूब पर हैं, यहाँ पे आपको जब इंस्पिरेशनल कोट्स दिखते हैं तो वहाँ पे आप देखेंगे ये सब चीज़ें ना वहाँ दिखाई देती हैं। तो बहुत बार इंग्लिश रूल्स से नहीं चलती है, बहुत बार इंग्लिश एक कॉन्फिडेंस से, मतलब इन द सेंस के एक, एक इंट्यूशन कि आपको लगता है यार ये सही होगा, उससे भी बहुत बार चलती है। तो हमेशा जो होती है इंग्लिश वो रूल से नहीं चलती है। इससे ये कैसे आएगा, ये इंट्यूशन आने शुरू कैसे होगा, जब तक आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेंगे। आपको कम से कम 300-400 क्वेश्चंस इंग्लिश के एरर डिटेक्शन के लिए, ठीक है, आपको सॉल्व करने ज़रूरी है, तभी आप वो समझ पाएँगे क्वेश्चंस किस तरीके से आते हैं। आप एनडीए के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स निकालिए, आप सीडीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स निकालिए, आप और डिफरेंट एग्जाम्स के एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स निकालिए और वहाँ से आप इनको सॉल्व कीजिए। कुछ मेहनत आपको खुद भी करनी पड़ेगी, सब कुछ हम नहीं करा सकते हैं। ठीक है, तो आपको ये सॉल्व करने की बहुत ज़रूरत है। ठीक है, नेक्स्ट का मतलब, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं जिसमें एंटोनिम पूछा हुआ है। अब एंटोनिम में क्या है, अवर्ट। अवर्ट का मतलब मुड़ जाना, जो मतलब जो तुम्हें कमर दिखा के चला गया हो, ठीक है, टर्न अवे, ठीक है, उसको बोलते हैं। तो इसका उल्टा क्या होगा, कोई आप किसने आपको पीठ दिखा दी, ठीक है, और उसका उल्टा हुआ कि असिस्ट किया, किसने आपकी हेल्प की, ठीक है, तो assist is the antonym for avert. ठीक है, अब ये, अब वही है एरर्स वाला questions. After a stay of several years abroad he has returned back to Delhi. एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, कभी भी रिटर्न्ड बैक साथ में नहीं आता है, ये दोनों का मतलब सेम हो जाता है, इसलिए सिर्फ रिटर्न्ड आएगा।
He is returned to Delhi, returned back कभी साथ में नहीं आता है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस क्योंकि पूछे जाते हैं तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। रिटर्न्ड बैक ये इतना कॉमन सेंसिकल क्वेश्चन है कि आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा इन क्वेश्चंस में। Select the most appropriate antonym पूछा है। डायलेटर का मतलब होता है जो स्लोली काम करता है, स्लो टू एक्ट, ठीक है। अब स्लो टू एक्ट का मतलब क्या होगा कि वो एंटोनिम क्या होगा कि कोई बहुत तेज़ से काम करे तो तेज़ से काम करने का अनहरिड नहीं हो सकता। अनहरिड का मतलब ये होगा कि जो हरी ना करे, जो मतलब आराम से काम करे। आइडल का मतलब जो खाली बैठा हुआ है। पोस्टपोन करना मतलब कि अभी नहीं करना काम, बाद में करूँगा। तो ये तीनों तो बनते नहीं, तो prompt will be the correct option, ठीक है। तो प्रॉम्प्ट का मतलब ये होता है which is very, who is very fast to act, जो बहुत जल्दी एक्ट करता है, ठीक है। Next P V P Q R S आ गया, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत इंपॉर्टेंट है। पी क्यू आर एस के भी आपको जितने ज़्यादा क्वेश्चंस हो सके आप सॉल्व कीजिए। मैं आपको एक सोर्स बता देता हूँ, ठीक है। अगर आपको इंग्लिश अपनी बेटर करनी है, ठीक है, तो आप ऑब्जेक्टिव इंग्लिश आती है, ठीक है, ऑक्सफोर्ड की ऑब्जेक्टिव इंग्लिश बुक आती है, जिसको आप खरीद कर अगर आपके पास हैं तो ठीक है, नहीं है तो हम लोग पी डी एफ्स में, अ, एम सी क्यूज़ के वो पूरे पेजेस, अ, स्कैन करके या फिर आपको डायरेक्टली प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये अगर आप लेंगे ना, अरिहंत की बुक्स आती हैं, अरिहंत की डेली वोकैबुलरी के नाम से एक बुक आती है, डेली या, अ, मतलब, अ, एवरी डे यूज़ के लिए जो होती है वो डेली वोकैबुलरी के वो उससे आती है, जिसमें वो एवरी डे जो यूज़ करते हैं वर्ड्स को रोज़ रोज़ाना करते हैं, उनकी वोकैबुलरी है जो, अ, मेजरली यूज़ होते हैं और जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। बेसिकली उसका मतलब ये होता है। तो अरिहंत की बुक से आप चेक कर सकते हैं, ऑब्जेक्टिव इंग्लिश है उसको आप चेक कर सकते हैं। तो ये आपके लिए सोर्सेज सबसे बेस्ट रहेंगे। कोई एक बुक खरीद लीजिए, उसमें आपको एम सी क्यूज़ मिलेंगे, आप वो एम सी क्यूज़ सॉल्व कीजिए, ठीक है। तो जितने ज़्यादा एम सी क्यूज़ आप सॉल्व करेंगे उतना बेटर होता रहेगा। थियोरेटिकल पार्ट जो है वो हम करा देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सेल्फ पिटिंगली और टीयरफुली सेंटिमेंटल, ठीक है। तो ये ऐसा को-, अ, वो है वर्ड है जो मेजरली आप न्यूज़ में नहीं देखते हैं या फिर मेजरली आप एग्जाम्स में नहीं देखेंगे। तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी हैं, ऑफकोर्स वो नहीं चाहते कि आप 20 के 20 क्वेश्चन पूरा सॉल्व करो। तो किसी ने अगर इसको पढ़ा होगा, ठीक है, किसी डेप्थ में जाके या किसी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ने पढ़ा होगा तो डेफिनेटली उसको पता होगा। अदरवाइज नॉर्मल जो, अ, स्टूडेंट होगा, नॉर्मल एस्पिरेंट होगा, वो इसको अटेम्प्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो ये, अ, ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं, तो इनको भी ज़रा ध्यान रखिएगा, कौन से स्किप करने हैं कौन से नहीं करने हैं। Next, I requested the audience to refrain from speaking during the show. कोई दिक्कत नहीं है इसके अंदर, रिफ्रेन फ्रॉम, ठीक है, सही है एकदम, ठीक है। तो इसलिए इसमें, अ, हाँ, नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड, कोई बिल्कुल सही सेंटेंस है ये, ठीक है। तो ये एरर डिटेक्शन का हो गया।
अब हेस्ट मेक्स वेस्ट, हेस्ट भी बोलते हैं इसको, हेस्ट भी बोलते हैं। हेस्ट मतलब जल्दबाजी में किया काम, तो जल्दबाजी में किया काम हमेशा ख़राब होता है। इसका मतलब ये है doing things quickly result in poor ending, ठीक है। सब्र का फल मीठा होता है, या फिर ऐसे ही सब चीज़ें सुनी होंगी आपने, तो ये डेली यूज़ के अंदर भी आते हैं, ठीक है। थोड़ा ध्यान रखिएगा इन क्वेश्चंस पे, इनकी लैंग्वेज थोड़ी अजीब है, ठीक है, बहुत ही शॉर्ट में लिखा होता है ये। अब हेस्ट मेक्स वेस्ट, ठीक है, अभी इतना छोटा लिखा है कि आप एकदम से इसका मीनिंग निकालना मुश्किल हो जाएगा, लेकिन जब आप ऑप्शंस देखेंगे ना तब आपको सेंस बनना शुरू होगा। कभी भी क्वेश्चन पे फंसिए मत, मैं आपको एक एडवाइस दूंगा, कभी भी कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व करते हैं, कभी भी हमेशा एक चीज़ ध्यान रखिएगा, नेवर लीव it, ठीक है, अनरेड। कभी भी उसे बिना पढ़े मत छोड़िएगा, पहले पढ़ लीजिएगा, उसके बाद कंक्लूड कीजिएगा कि छोड़ना है या अटेम्प्ट करना है। दूसरा, never forget about reading options, options कभी मत छोड़िएगा। आपको क्वेश्चन समझ आ रहा है, आपने पढ़ा है उस स्टेटमेंट, या तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि आपको ये पता है आंसर, आपने ऑप्शन ढूंढा कौन सा है और आपने टिक कर दिया, सारे ऑप्शंस आपने पढ़े भी नहीं। लेकिन अगर आपको एक बार, मतलब एक परसेंट की भी अगर कंफ्यूजन है ना, मैं आपको एडवाइस करूंगा आप चारों ऑप्शंस पढ़ लीजिएगा, उसके बाद अटेम्प्ट कीजिएगा, क्योंकि हर एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। नेगेटिव मार्किंग ना आपको ज़रूरत है उसकी, ना आ, हमें ज़रूरत है, हमें सिलेक्शंस चाहिए, हम नहीं चाहते आपकी नेगेटिव मार्किंग आए। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि वन परसेंट भी अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है ना, तो आप कन्फ्यूजन कम करिए, सारे ऑप्शंस पढ़ लीजिए, जब पूरा श्योर हो जाए तो उसके बाद मार्क कीजिए, ठीक है। तो कभी ऑप्शंस मत छोड़ना, क्वेश्चन के साथ ऑप्शन ज़रूर पढ़ लेना एक बार। अगर आपका वो है आपका कि यार मैं तो ये क्वेश्चन छोड़ दूंगा, फिर भी एक बार ऑप्शन ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। डन अकरिंग और एक्टिव एट नाइट, ठीक है, ये आपको पता होगा, या आपने एनिमल्स के बारे में जब पढ़ते होंगे, ठीक है, तो नॉक्टर्नल एनिमल्स होते हैं जो रात को एक्टिव होते हैं, जैसे आउल हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैंडलाइज का मतलब, वो वैंडलाइज का मतलब होता है कि अपने मंशा से, मंशा हो डिस्ट्रॉय करने की मंशा हो, जब अपने मन से डिस्ट्रॉय करने का मन करे तो डेलिबरेटली डिस्ट्रॉय, ठीक है, तो उसका जो सिनोनिम होगा वो होगा डेसिक्रेट। डेसिक्रेट का मतलब भी वही होता है कि डेलिबरेटली आप डिस्ट्रॉय करना चाहते हो इस चीज़ को। कोमेमोरेट का मतलब होता है स्टार्ट करना, ठीक है। असर, असर्टेन और वेनरेट का मतलब इसके आसपास भी नहीं होता है, तो इसलिए desecrate is the correct option. Vandalise का सिनोनिम होगा डेसिक्रेट। नेक्स्ट वही P P Q R S आ गया।
ठीक है, पी क्यू आर एस देखिए आप कितने क्वेश्चंस हैं, हमने दो सेट किए हैं अभी। Next, four words are given out of which only one word is spelled correctly, उसका है तो फेलेशियस इसका सही ऑप्शन है। अगर आपने न्यूज़पेपर्स वगैरह में पढ़ते हैं तो फेलेशियस सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, फेक नहीं यूज़ किया जाता, या फिर रॉन्ग मतलब की जगह फेलेशियस ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो फेलेशियस की स्पेलिंग, ये तो स्पेलिंग ना, ये आप स्पेलिंग को बड़ा ध्यान रखिएगा, स्पेलिंग्स पूछी जा रही हैं तो स्पेलिंग्स को प्लीज़ इग्नोर नहीं कीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं। अब ये सेट खत्म हो गया, इस सेट में भी सेम कंक्लूजन है, ठीक है, कि P Q R S, error detection और वोकैबुलरी पे ध्यान जरूर दीजिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, अब क्या है इसमें, choose the most appropriate idiom to complete the sentence. क्या है, the contact manager was told that the quality of construction was poor and he should, अभी इसमें क्या है, गेट हिज गोट नहीं, इडियम नहीं है, get his nose out of joint idiom नहीं है, गेट हिज एक्ट टुगेदर बिल्कुल सही है। ठीक है, तो ये सही ऑप्शन है which will be used. Get some shut eye कोई इडियम नहीं है, तो ये इंपॉर्टेंट है ये वाला। गेट हिज एक्ट टुगेदर भी आप इडियम में पढ़ेंगे, ये कि भैया अ, अपने जो काम है, और जैसे से पूछा हुआ है, contact, contract manager was told that the quality of construction was poor and he should get his act together और फेस द कॉन्सिक्वेंसेज। या तो आप अभी ठीक कर लीजिए अपना जो आपने उलझाया है, या तो उसको सुलझा लीजिए, बेटर कर लीजिए, या फिर कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने के लिए रेडी हो जाइए। इसका मतलब बेसिकली ये है। Next, identify the segment in the sentence which contains a grammatical error. Grammatical error questions आ गया, ठीक है। There were some team members who did not agree, अरे डू नॉट क्यों आएगा, who did not agree, agree आएगा, अग्रीड नहीं आएगा। जब पास्ट यहाँ लग जाता है तो इसमें यहाँ पे नहीं लगेगा, ठीक है। जैसे आई डिड नॉट न्यू नहीं होगा, आई डिड नॉट नो होगा। पहले ही डिड या डू लग गया अगर, तो उसके बाद जो, अ, स-, अ, वर्ब आएगा उसके साथ कोई पास्ट फॉर्म नहीं आएगी, वो अ, प्रेजेंट फॉर्म में ही रहेगा। तो, अ, the members who did not agree, did not agree, agreed नहीं होगा, to the coaches suggestions about changing their strategy, ठीक है, देयर भी ठीक है यहाँ पे, ठीक है, सबको इशू नहीं है, तो हु डिड नॉट अग्री में क्वेश्चन में इशू है। Next, in our journals writers records his experiences, writers records his their, नहीं रिकॉर्ड्स हिज नहीं, in journals writers record their experiences, ठीक है, and reflect on their value और इंपॉर्टेंस, हाँ ठीक है, रिफ्लेक्ट रिकॉर्डेड हिज नहीं होगा, रिकॉर्डेड देयर एक्सपीरियंसेस बिल्कुल ठीक है, ठीक है, रिकॉर्डिंग देयर एक्सपीरियंस नहीं, ठीक है, तो ये ऑप्शन बी आपका करेक्ट ऑप्शन है। Next, the government of India has allowed field trials, इसमें ग्रामेटिकल एरर ढूंढना है। The government of India has allowed field trials, ठीक है यहाँ तक, ऑफ टू न्यू वेराइटीज, वेराइटीज तक ठीक है, ऑफ इंडिजीनियस डेवलप नहीं, डेवलप्ड होगा, Indigenously developed GM brinjals. GM आपको पता है जेनेटिकली जो मैन्युफैक्चर करते हैं, ठीक है, brinjals in eight states of the country, ठीक है, ये ठीक है, सब डेवलप होगा यहाँ पे, of indigenous varieties of indigenously developed GM brinjals, indigenously, indigenously developed मतलब इंडिजीनियसली डेवलप्ड का मतलब कि यहाँ पे हमने खुद बनाया हो जो, ठीक है, GM brinjals in eight states of the country, ठीक है। Next, select the most, uh, most appropriate one word for the expression given below. Harmful, poisonous और वेरी अनप्लेजेंट, ठीक है, इसमें इनॉक्सियस जो होगा, इसका मतलब इनॉक्सियस का मतलब होता है कोई एडवर्स इफेक्ट ना हो, तो ये तो हो ही नहीं सकता। अनएंशियस, एंशियस आपको पता है ना, वो, अ, जिसमें, अ, जो एंशियस हो जाते हो, जब आपको एंग्जाइटी हो जाती है, आप परेशान हो जाते हो, हड़बड़ाने लगते हो, तो उसमें अनएंशियस। नॉक्शियस का मतलब होता है हार्मफुल और पॉइजन। आपने, अ, जब, अ, गैसेस के बारे में सुना होगा तो नॉक्शियस गैसेस के बारे में सुना होगा, तो नॉक्शियस मतलब हार्मफुल, पॉइजनस जो होता है उसको नॉक्शियस बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं idle hands are the devil's tools. ये आपको पता है, खाली काम शैतान का होता है, ठीक है, तो खाली रहने का काम शैतान का होता है, तो ये आपने सुना होगा, ये भी डेली यूज में होता है, ठीक है। तो क्या होगा, you are more likely to get in trouble if you have nothing to do, ठीक है। तो ये आप डेली यूज़ करते हैं, कोई ना कोई आपको सुनाई देता होगा या आप किसी को सुनाई देते होंगे कि भाई खाली, अ, मतलब खाली का काम शैतान का होता है, तो please, uh, get up and do something, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं ऑप्शन में, क्या है इसमें, select the word that is opposite, antonym. याद रखिएगा, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिएगा, आपको लगेगा कि यार इस वर्ड का मीनिंग इसमें ये कोई एक है, ठीक है, तो क्या होगा, अपथेटिक, अनमूव्ड। आपने अनमूव्ड देख लिया, आपने बोला हाँ इसका मीनिंग तो सही लग रहा है, ये आपने मार्क कर दिया। आप कराए हो सिनोनिम, ठीक है, उन्होंने पूछ लिया है एंटोनिम। तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए कि आप इसको जरूर देख लीजिए। एंटोनिम ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एंटोनिम पूछा है हमसे, सिनोनिम नहीं पूछा है, ठीक है। Next, given idiom hit the nail on the head, ठीक है, ये आपको पता ही है, वो बिल्कुल सही चीज, सटीक चीज करना, एकदम सटीक चीज को बोलते हैं, सटीक चीज को करने को बोलते हैं, ठीक है। Hit the nail on the head, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन कौन सा दिया हुआ है, हाँ, do something exactly right और से समथिंग एग्जैक्टली राइट, ठीक है, बिल्कुल सही करना, एक्यूरेट करना, सटीक, उसको बोलते हैं hit the nail on the head, idiom है, ठीक है। नेक्स्ट, uh, वही फिल इन द ब्लैंक वाला आ गया, the national debt at an alarming rate thereby causing concern among economists. Option देख लेते हैं, the national debt at an, ये ऐसा, uh, मतलब लग रहा है कि कॉन्टिन्यूअस फॉर्म में कहीं पे है। The national debt had been grown at an alarming rate thereby causing, नहीं, The national debt has to be growing, नहीं। The national debt is grown at, नहीं। The national debt has been growing, हाँ नेशनल डेट जो है वो बढ़ रहा है, ग्रो हो रहा है अलार्मिंग रेट पर, देयरबाय जिसकी वजह से कंसर्न हो रहा है इकोनॉमिस्ट्स को बहुत ज़्यादा। ठीक है, तो ये है इस सेंटेंस का मतलब। नेक्स्ट लाइन, क्लैंडस्टाइन आपने न्यूज़पेपर में बहुत पढ़ा होगा, लेकिन हमें याद रखना है कि यहाँ पे एंटोनिम पूछा है। क्लैंडस्टाइन का मतलब होता है कि इस चीज़ को छुपा के रखना, सीक्रेट रखना किसी चीज़ को, उसको बोलते हैं क्लैंडस्टाइन। तो यहाँ पे इसका उल्टा क्या होगा, ओवर्ट। ठीक है, आप कोवर्ट मत कराना प्लीज़, एंटोनिम देख लीजिएगा, एंटोनिम पूछा है, सिनोनिम नहीं पूछा है, तो हमें कोवर्ट नहीं करना है। ओवर्ट का उल्टा होता है कोवर्ट। कोवर्ट ऑपरेशंस आपने सुना होगा, जो एजेंट्स होते हैं आईबी एंड रॉ के, वो कोवर्ट ऑपरेशंस में, अ, बहुत बार इन्वॉल्व होते हैं। तो कोवर्ट का मतलब होता है सीक्रेटिव और उसका उल्टा होता है ओवर्ट, विच इज़ ओपन। ठीक है, नेक्स्ट आता है आप, आपके आप, अ, सिनोनिम, सिनोनिम जानना है यहाँ पे। आप ग्रेडियंट का सिनोनिम क्या होता है? ग्रेडियंट मतलब कोई चीज़ आराम आराम से बढ़ रही हो, समझ रहे हैं ना, जैसे ग्राफ होता है वो ग्रेडियंट जाता है, ठीक है, ऐसे बोलते हैं ग्रेडियंट, अ, ग्रोथ है, तो ऐसे जा रहा है। तो इसके, इसमें देख लेते हैं इसमें क्या होता है। लर्न का कोई नहीं, लर्न ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, तो it, it does not make sense कि लर्न कोई सिनोनिम होगा इसका। मैनिफेस्ट नहीं हो सकता, फ्लैग नहीं हो सकता, ramp, ramp is the correct option. ठीक है, तो ये, अ, कॉमनली यूज्ड वर्ड्स हैं जो आपको किसी ना किसी सेंटेंस में दिख जाएँगे, तो उस, उनको ना मिस मत कीजिए, अपना माइंड ओपन रखिए, अटेंटिव रहिए कहीं पे भी होते हैं आप, कोई भी ऑप्शन देख रहे हैं। आईबी में आपका काम है अटेंटिव रहने का। आईबी में जाके आप बोलेंगे कि अरे यार ये मेरे से मिस हो गया, तो आप पूरा इंटेलिजेंस ही मिस हो गई ना। आपको कोई हिंट मिला है, ठीक है, आपके पास कोई किसी की लोकेशन है जो आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा, अ, संदिग्ध है, सही नहीं है, अगर आपने वही मिस कर दी तो आप पूरा प्लान ही, पूरा, अ, मिशन ही ख़राब हो गया ना। तो इसलिए आपको आँखें खुली रखनी है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, अब ये, अ, स्पेलिंग वाला है, स्पेल्ड करेक्टली। ठीक है, तो इस, इसको बुलाते क्या है, मैग्नानिमस, तो मैग्नानिमस की स्पेलिंग ये होती है। ठीक है, नेक्स्ट हो गया, I knew that something was amiss in the plan submitted by the supplier. I knew that something was amiss, नहीं was amiss साथ में नहीं आएगा। I think, uh, that something was missing in the plan submitted by supplier. Something was missing. ठीक है, next, his main argument was not to be consulted before the decision was taken by the committee. His main argument was that he was not consulted before the decision was taken by the committee. हाँ, तो was not to be consulted. ठीक है, नेक्स्ट, एरर डिटेक्शन इसलिए बोल रहा हूँ, बड़ा इंपॉर्टेंट है, जितने क्वेश्चन सॉल्व कर सको उतना बेहतर है। In the wake of the recent cross border tensions forces have been, अब यहाँ पे आपने बहुत देखा होगा जब 2019 से जब वो जम्मू एंड कश्मीर का इशू होगा तो इसमें आपने न्यूज़ में बहुत देखा होगा, और डिफेंस के एग्जाम्स वगैरह में भी आपने पक्का कोई पैराग्राफ वगैरह पढ़ा होगा जब आप न्यूज़ पढ़ते होंगे डिफेंस एग्जाम्स के लिए। तो डिप्लॉयमेंट होता है फोर्सेस का, ठीक है। फोर्सेस डिपोर्टेड नहीं होती, डिपार्ट नहीं होती, डिपॉजिट नहीं होती, फोर्सेस डिप्लॉय की जाती हैं, ठीक है, उनको भेजा जाता है वहाँ पे, फोर्सेस अब इकट्ठा होना शुरू हो जाती हैं। तो क्या है, in the wake of the recent cross border tensions, जो बॉर्डर्स के बीच में दो कंट्रीज के अब टेंशन शुरू हुई हैं बढ़नी, इसकी वजह से forces have been deployed at strategic locations for immediate action. तो इसका मतलब कि फोर्सेस को इकट्ठा किया गया है स्ट्रैटेजिक लोकेशंस पे, जो बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है, ताकि इमीडिएट एक्शन लिया जा सके, ठीक है। तो डिप्लॉयमेंट का मतलब होता है इकट्ठा करके एक जगह पे फोर्सेस को डिप्लॉय किया जाता है। Next question, I would have waited for you when it was known you are coming. नहीं, इसके साथ ये होता है हैड I known, ठीक है। ये इतने, ये बहुत ही स्पेशल क्वेश्चंस है, ये had I known, had, had we knew known, ठीक है। तो ये जो स्पेशल क्वेश्चंस है ना, स्पेशल केसेस को याद रखिएगा, ठीक है। इसमें क्या है कि ये बहुत बार आपने देखा होगा harder than, harder than use होता है, फिर उसके बाद then और then का होता है, तो ये वो वाले क्वेश्चंस हैं। इसमें आप प्लीज़ ये हैड वाले जो क्वेश्चंस हैं ना, इनको ये ऑप्शन, ये बहुत बार क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम के अंदर। तो I would have waited for you had I known you are coming, had I known you were coming. Next question, select the most appropriate option to fill in the fill in the blank. The police are mute spectators to the entire incident which took place right outside the KEM hospital. ठीक है, आर नहीं आएगा क्योंकि इस, प्रेजेंट में नहीं है, पास्ट में है। The police, the police were, ठीक है, बिल्कुल सही है। The police were mute spectators to the entire incident. वो पुलिस जो थी वो म्यूट, मतलब चुपचाप वहाँ पे खड़े होके देख रही थी जब वो एंटायर इंसिडेंट हुआ केईएम हॉस्पिटल के बाहर, ठीक है। म्यूट स्पेक्टेटर्स मतलब देखने वाले लोग जो म्यूट खड़े थे वहाँ, ठीक है। तो म्यूट स्पेक्टेटर्स का मतलब ये होता है, स्पेक्टेटर्स मतलब जो देख रहे होते हैं इंसिडेंट को होते हुए, ठीक है, चश्मदीद गवाह जिसको आप बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वही पी क्यू आर एस आ गया, ठीक है। तो इस पे मैंने आपको बोला है पी क्यू आर एस बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए इस एग्जाम में। Select the most appropriate synonym of the given word. Accumulate, accumulate करना मतलब इकट्ठा करना एक साथ, ठीक है। तो इसके लिए क्या होगा, गैदर करना, इकट्ठा, वही डिप्लॉयमेंट जो मैंने बताया था अभी। तो इसका सिनोनिम, करेक्ट सिनोनिम गैदर हो जाएगा, ठीक है, accumulate, gather. Next P Q R S, ठीक है, फिर से तो अभी फिर से कंक्लूड करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि कंक्लूड अगर हम करेंगे तो पी क्यू आर एस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एरर डिटेक्शन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एरर डिटेक्ट करने वाले क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, और वोकैबुलरी जैसे मैंने बताया वो तो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो पूछी गई है ना, वन नंबर पे वो वोकैबुलरी है, सेकंड पे एरर डिटेक्शन है, और लास्ट में कहीं जाके पी क्यू आर एस आता है। तो आपको वोकैबुलरी पे बहुत ध्यान देना है, ईडियम, फ्रेजेस, एंटोनिम, सिनोनिम, इन चीज़ों पे बहुत ध्यान देना है। और मेरे, मैं, मैं तो मेरा मानना तो ये है इन दोनों टॉपिक्स को बहुत इंपॉर्टेंट है करने, एरर डिटेक्शन और वोकैबुलरी, क्योंकि पी क्यू आर एस तो आप क्वेश्चन सॉल्व करके कर लोगे, लेकिन एरर डिटेक्शन और वोकैबुलरी में ना कुछ आपकी प्रेजेंस ऑफ माइंड बहुत ज़रूरी होती है, उसको लाने में ना क्वेश्चन सॉल्व करने की बहुत ज़रूरत है। वो प्रेजेंस ऑफ माइंड, वो इंट्यूशन आना जब शुरू हो जाएगा ना कि हाँ यार मुझे लगता है आंसर ये होना चाहिए, वो लाना ज़रूरी है एग्जाम हॉल के अंदर, तो वो बहुत हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। इसलिए हम एज मच एज पॉसिबल उतने क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है, जितने हो सकेंगे हम उतने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो हम उस पर फोकस रखेंगे। नेक्स्ट कुछ क्वेश्चंस देखो, ये जो पेपर्स हमने देखे हैं इससे हमें ये बात तो समझ आ गई है कि हमसे एग्जाम में पूछा क्या जाएगा और एक्सपेक्ट क्या कर रहे हैं वो हमसे एग्जाम में, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग अभी ये जो हमने सेट पढ़ लिए हैं ना, ये सेट से हमें समझ आ गया है कि हमें चाहिए क्या, ठीक है। हमें अप्रोच अब पता चल गई है, अपनी अप्रोच इंग्लिश के लिए अप्रोच क्या रहेगी, ठीक है। हमें सिर्फ क्या करना है, क्वेश्चन सॉल्व करने हैं जितने हो सकें, मैंने आपको बता दी है। पीडीएफ्स मैं क्वेश्चंस की आपको दे दूंगा ताकि उन क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकें, ठीक है। तो, अ, ये था हमारा आज का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज, ठीक है, जिसके अंदर हमने इंग्लिश के PYQs, अ, डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट क्लास जो होगी हमारी वो रीजनिंग की होगी। रीजनिंग हम लोग डिस्कस करेंगे रीजनिंग के क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास से आपको लेकर क्या जाना है, आपको अप्रोच मैंने बता दिया कि अप्रोच ये होगी कि इन टॉपिक्स को हम सबसे ज़्यादा देखेंगे। आपको ये पता चल गया है कि एग्जाम का जो लेवल है, ठीक है, एग्जाम का जो लेवल है it is not that difficult, it is moderate, या मैं कहूँगा कि ईजी टू मॉडरेट जाता है, ईजी टू मॉडरेट, ये इस तरीके से जाता है, हार्ड तरफ नहीं है, हार्ड नहीं होगा, ठीक है। तो आपको उसी तरीके से फोकस करना है। आप हार्ड, आप देखो, आप प्रैक्टिस तो हार्ड की कीजिए, ऑफकोर्स एग्जाम लेवल जो आता है वो ठीक है, लेकिन अगर एक भी क्वेश्चन अगर हार्ड आ गया तो अगर आपने हार्ड लेवल पे अगर तैयारी की है ना, तो उस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको इशू नहीं होगा, क्योंकि हर एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एग्जाम लेवल को समझ लिया कि ईजी टू मॉडरेट है, ठीक है, या फिर मॉडरेट भी क्वेश्चंस रहते हैं बहुत बार, ठीक है, हार्ड की तरफ नहीं जा रहे हैं लेकिन आपको नहीं पता, ठीक है। तो इंग्लिश में आपका फोकस हमेशा 20 आउट ऑफ 20 रहना चाहिए, क्योंकि इंग्लिश स्कोरिंग सब्जेक्ट है।
ट्वेंटी में से ट्वेंटी आप इंग्लिश में लाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि एक ऑफिसर के लिए इंग्लिश लैंग्वेज इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, क्योंकि आप डेलीगेशन होंगी, कल को ऑफिशियल्स बाहर से आएंगे, जब आपकी और सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ मीटिंग्स होंगी तो आप कैसे बात करेंगे। तो इसलिए इंग्लिश आपकी स्ट्रांग होनी बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे आप फोकस कीजिए, ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी लाने की जो तैयारी है ना, वो इंग्लिश करा सकता है आपकी। तो आपको जितने हो सके आपको उतने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, उसी से आपको वो कॉन्फिडेंस आएगा कि आप वो ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी सॉल्व कर पाएंगे। तो मैं क्या करूंगा, अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको दूंगा, ठीक है, और उसके बाद आपको वो सारे सेट जो हैं, पीडीएफ जो दूंगा मैं आपको, वो सारे सेट आपको सॉल्व करने हैं घर पे और देखने हैं कि जो मैंने आपको पढ़ाया है उस तरीके से आप सॉल्व कर पा रहे हैं, ठीक है, और कि आपको समझ आया है कि क्वेश्चंस कैसे होने वाले हैं, ताकि ऐसा ना हो कि जब आप एग्जाम हॉल में जाएं आपको सरप्राइज मिले कि यार ये कैसे क्वेश्चंस पूछ लिए, इसका तो पता ही नहीं था हमें। इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराए हैं ताकि वो जो सरप्राइज या शॉक वाला जो वो है चांस है होने का, वो आपका ख़त्म हो जाए, आपको शॉक या ये सब चीज़ें ना लगे, ठीक है, तो इशू ना हो आपको। इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को मैं इतना ज़्यादा तवज्जो दे रहा हूँ, इसलिए मैं सभी को बार बार बोल रहा हूँ कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे फोकस कीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे फोकस कीजिए, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो जो सरप्राइजिंग फैक्टर जो आपको मिलता है ना एग्जाम हॉल में जाके, विच इज़ वेरी सीरियस, वो बहुत इशू भी क्रिएट करता है, एंग्जाइटी हो जाती है। वो एंग्जाइटी ख़त्म करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं आपकी, तो आप प्लीज़ मेरा सपोर्ट कीजिए इसमें, जितना ज़्यादा हो सके आप उतना ज़्यादा फोकस कीजिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे, ठीक है। So this was it about the class. किसी को कोई भी प्रॉब्लम है, जैसे मैंने कल बताया था, कल बहुत लोगों की क्वेरीज आई थी मेरे पास, तो कोई भी अगर क्वेरी है आपके पास, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं आपको हाथों हाथ क्वेरी को सॉल्व करके दूंगा। आप मेरे को टेलीग्राम चैनल जो है हमारा टारगेट आईबी एग्जाम्स, ठीक है, टारगेट आईबी एग्जाम्स, आप डायरेक्टली वहाँ पे बता सकते हैं, मैं आपको डायरेक्टली वहाँ पे आ, वो कर दूंगा, क्वेरी को ठीक करने की कोशिश करूंगा। आप इस टेलीग्राम में सब्सक्राइब कीजिए और पीडीएफ्स और क्लासेस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाया करेंगे, ठीक है। और जो नए हैं इस चैनल पर, वो please like this video and share this video with your friends, क्योंकि sharing is caring as I have told you in the Telegram channel as well. And please subscribe to this channel, क्योंकि आप सब्सक्राइब करते हैं and you become the part of the family, वो बहुत ज़रूरी है हमें, we feel very good about it. तो और हम चाहते हैं कि हमारे पास जितने ज़्यादा बच्चे आ सके, हम उतना सिलेक्शंस क्रिएट कर सके, हमें सिलेक्शन से मतलब है और किसी चीज़ से नहीं है। तो जो इस कंटेंट की जो पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ पे जाके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। So this was it from my side. Thank you so much for watching. Keep supporting, keep sharing and keep studying. Thank you so much.